नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं प्रियदर्शन। लोकसभा चुनाव 2024 के दौरान bihar पर भारतीय जनता पार्टी की नजर है। भाजपा चाहती है कि bihar में हम 40 की 40 लोकसभा सीटों पर बेहतरीन प्रदर्शन करें और इसके लिए भाजपा ने अपने अलग-अलग सहयोगियों को भी अपने साथ जोड़ना शुरू कर दिया है, जिसमें पहले से ही पशुपति पारस भाजपा के साथ एनडीए में शामिल हैं। और हाल फिलहाल ही जब 18 जुलाई को दिल्ली में एनडीए की बैठक हुई थी, तब उस बैठक के दौरान लोजपा के ही दूसरे धड़े यानी कि Chirag Paswan भी शामिल हुए थे, उपेंद्र कुशवाहा भी वहां गए थे और से यहां तक कहा जा रहा है कि वीआईपी प्रमुख मुकेश सहनी को भी एनडीए में लाने के लिए भीतर खाने कई तरीके की बातें हो रही हैं। तो ऐसे में भाजपा bihar में सीटों का बंटवारा इन तमाम दलों के साथ कैसे करेगी, इसके लिए भी अब भाजपा ने अपने प्लानिंग तैयार कर ली है। और कहा जा रहा है कि भारतीय जनता पार्टी ने चाहे उपेंद्र कुशवाहा हो, Chirag Paswan हो, दोनों के लिए सम्मानजनक सीटों को तलाशने का फार्मूला बनाया है। साथ ही साथ मुकेश सहनी को भी अपने पाले में लाने के लिए उन्हें भी लोकसभा सीटों का एक बेहतर प्रतिनिधित्व दिया जा सकता है। जुड़े सूत्रों का कहना है कि सीट शेयरिंग के फार्मूले के लिए भारतीय जनता पार्टी अपनी रणनीति तैयार कर रही है और इसके लिए भाजपा की ओर से अपने तमाम पुराने साथियों को एक साथ रख करके अगले लोकसभा चुनाव के दौरान तमाम दलों को खुश करने की कोशिश होगी, चाहे इसमें उपेंद्र कुशवाहा हों या bihar के पूर्व मुख्यमंत्री JitanRam Manjhi हों या फिर Chirag Paswan सहित मुकेश सहनी और पशुपति पारस हों। इन तमाम लोगों के लिए सीट शेयरिंग का ऐसा फार्मूला तैयार किया जा रहा है जिससे कि सबको पर्याप्त संख्या में सीटें मिल जाएं। हालांकि अलग-अलग दलों की ओर से भारतीय जनता पार्टी के सामने bihar में बड़े स्तर पर लोकसभा सीटों की मांग की गई है, जिसमें Chirag Paswan की ओर से यहां तक कहा गया था कि उनकी ओर से 6 लोकसभा सीटें की पेशकश की गई है। लेकिन अब देखना यह होगा कि Chirag Paswan के लिए और पशुपति पारस जो उनके चाचा हैं, उन दोनों के बीच कैसा सामंजस्य बिठा के भाजपा इन दोनों को एक साथ साधती है। ऐसे में कहा जा रहा है कि भारतीय जनता पार्टी चाहती है कि संयुक्त एलजेपी यानी कि चाहे Chirag Paswan हो या पशुपति पारस हो, दोनों एक साथ आएं और दोनों एक साथ आकर के सीटों का शेयरिंग के फार्मूले पर आएं। इसमें इनके लिए लोकसभा की जो 6 सीटें और राज्यसभा की 1 सीटें देने की बातें चल रही हैं, इनमें दोनों को सहमत किया जाए। हालांकि सबसे बड़ा पेच यह माना जा रहा है कि हाजीपुर लोकसभा सीट से कौन चुनाव लड़ेगा, क्योंकि इस सीट पर अभी मौजूदा समय में पशुपति पारस सांसद हैं, जबकि Chirag Paswan के पिता रामविलास पासवान ने कई दशकों तक इस सीट का प्रतिनिधित्व किया था। तो ऐसे में आपसी खींचतान इस सीट के बीच भी चाचा भतीजे के बीच है।
तो इन दोनों के बीच में इस सीट के फार्मूले को निपटाने के लिए भाजपा ने दोनों को बेहतर पेशकश की है और माना जा रहा है कि इस सीट की जो उलझन है उसे समाप्त करने के बाद दोनों को एक साथ करके दोनों के बीच में छह लोकसभा की सीट और एक राज्यसभा की सीट का फार्मूला तय किया जा सकता है। फिलहाल ही bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के नेतृत्व वाली महागठबंधन से अलग होकर के एनडीए में शामिल हुए हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा के प्रमुख और bihar के पूर्व मुख्यमंत्री JitanRam Manjhi के लिए भी भाजपा ने सीट शेयरिंग के एक अलग अलग फार्मूले को देखने की कोशिश की है। इसमें उनके ओर से कहा जा रहा है कि लोकसभा की दो सीट और राज्यसभा की एक सीट देने का प्रस्ताव दिया गया था। इसमें गया की लोकसभा सीट भी शामिल है, जिस क्षेत्र में JitanRam Manjhi की लगातार राजनीतिक सक्रियता रही है। वहीं उपेंद्र कुशवाहा, जो कि इन्होंने भी नीतीश कुमार से बगावत करके अपनी अलग पार्टी राष्ट्रीय लोक जनता दल को बनाया है, उनके लिए भी इस बार के लोकसभा चुनाव में दो से तीन लोकसभा की सीटें और एक एमएलसी सीट दी जा सकती है। इसमें काराकाट लोकसभा की सीट भी शामिल हो सकती है, जहां से उपेंद्र कुशवाहा खुद चुनाव लड़ सकते हैं। यानी कि तमाम दलों के बीच जो सीटों का फार्मूला है, इसमें छह सीट चिराग और उनके चाचा पशुपति पारस के बीच लोग दी जाएंगी, दो सीटें हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा के खाते में जा सकती हैं और तीन सीटें उपेंद्र कुशवाहा को मिल सकती हैं। यानी कि इन सीटों के पर भारतीय जनता पार्टी देकर के तमाम अपने सहयोगियों को खुश कर सकती है। लेकिन सूत्रों का कहना है कि भाजपा की कोशिश यह भी है कि मुकेश सहनी भी उनके साथ आएं और इसके लिए भाजपा ने मुकेश सहनी को दो लोकसभा सीटों के देने की पेशकश की थी, लेकिन कहा जा रहा है कि मुकेश सहनी इसके लिए तैयार नहीं हैं। और हाल फिलहाल ही मुकेश सहनी ने अपने एक आलीशान बस के साथ bihar में अपनी बस यात्रा भी शुरू की है और वे अपने समर्थकों के बीच अलग-अलग क्षेत्रों में दौरा कर रहे हैं। तो माना जा रहा है कि भारतीय जनता पार्टी इन सब के बीच मुकेश सहनी से भी सीटों के शेयरिंग के फार्मूले पर कर रही है। और यह भी कहा जा रहा है कि भारतीय जनता पार्टी यह भी चाहती है कि या तो मुकेश सहनी खुद किसी एक सीट से चुनाव लड़ें और अपने किसी कार्यकर्ता को भाजपा के ही सिंबल पर चुनाव लड़ा दें। ऐसी स्थिति में मुकेश सहनी दो सीटों पर चुनाव अपने आप दो लोगों को लड़ा सकते हैं, लेकिन शायद मुकेश सहनी इसके लिए तैयार नहीं हैं। तो भाजपा के इन फार्मूलों के बीच जिन तेजियों की बन रही है उसमें 40 लोकसभा सीटों में 6 सीटें चाचा भतीजे यानी कि चिराग और पशुपति पारस को जा सकती हैं, दो सीटें हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा के खाते में जा सकती हैं यानी कि JitanRam Manjhi की पार्टी वहां चुनाव लड़ सकती है, तीन सीटों पर उपेंद्र कुशवाहा की पार्टी चुनाव लड़ सकती है और दो सीटों का फार्मूला मुकेश सहनी को दिया जा सकता है। यानी bihar की कुल 40 लोकसभा सीटों में से 13 लोकसभा की सीटें भाजपा अपने सहयोगियों को दे सकती है और इसी बहाने भाजपा bihar की कुल 40 लोकसभा सीटों में तमाम सीटों पर अपने आप को मजबूत करने के लिए सहयोगियों का मजबूत साथ ले सकती है। लेकिन अब देखना यह महत्वपूर्ण होगा कि क्या आने आने वाले दिनों में सीट शेयरिंग का जो फार्मूला भाजपा लेकर के चल रही है उस पर उसके तमाम साथ जो सहयोगी हैं वे तैयार होते हैं या फिर ये शेयरिंग का फार्मूला कुछ और भी बदलता है। क्या होगा हम आपको तमाम अपडेट्स बताएंगे। आप हमारे साथ बने रहें news4nation पे।